हेलो फ्रेंड, मैं Smriti ऐश्वर्या आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel study with Smriti में। आइए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में मैं आप लोगों को JPSC के मुख्य परीक्षा के लिए एक प्रश्न का उत्तर कराने वाली हूँ। ये उन सारे स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल हो जाएगा जो JPSC की तैयारियों में लगे हैं। और जो प्रश्न मैंने लिया है इसे मैंने कृषि विज्ञान से लिया है और सिलेबस के आधार पर ही मैंने लिया है। JPSC के मुख्य परीक्षा के सिलेबस को अगर देखा जाए तो प्रश्न पत्र छः में कृषि विज्ञान पढ़नी है। यहाँ से जो मैंने प्रश्न लिया है वो है कि झारखंड राज्य के कृषि जलवायु क्षेत्र का क्रमवार विवरण प्रस्तुत कीजिए। ये आज का प्रश्न है। तो देखते हैं किस तरीके से इसका मैंने उत्तर लिखा है और इसके मैंने तीन भाग किए हैं उत्तर लेखन में। पहला भाग भूमिका का, दूसरा भाग मुख्य भाग और तीसरा भाग है वो निष्कर्ष का है। भूमिका में मैंने कृषि जलवायु क्षेत्र के बारे में बताया है और वहीं पर मुख्य भाग में मैंने झारखंड के कृषि जलवायु क्षेत्र का विवरण प्रस्तुत किया है और फिर उसके बाद मैंने निष्कर्ष लिखा है। सबसे पहले हम लोग भूमिका को देखते हैं। एक कृषि जलवायु क्षेत्र प्रमुख जलवायु क्षेत्र के संदर्भ में एक भूमि की इकाई है जो कि एक निश्चित सीमा के अंदर फसलों की किस्मों एवं जोतने वालों के लिए उपयुक्त होती है। एक सीमा के अंदर जो फसल की किस, किस्में हैं और फिर जो जोतने वाले हैं उनके लिए उपयुक्त होती है ये। इसका उद्देश्य प्राकृतिक संसाधन और पर्यावरण की स्थिति को प्रभावित किए बिना भोजन, फाइबर, चारा और लकड़ी से मिलने वाले ईंधन की उपलब्धता को बनाए रखना है और क्षेत्रीय संसाधन का वैज्ञानिक प्रबंधन करना है। इसका उद्देश्य क्या है वो देखिए। इसका उद्देश्य होता है कृषि जलवायु क्षेत्र का कि वहाँ का जो प्राकृतिक संसाधन है या फिर वहाँ का पर्यावरण है उसको कोई उस पर हानि नहीं पहुँचाना है, उस उसको प्रभावित नहीं करना है और उसको प्रभावित किए बिना भोजन, फाइबर, चारा, लकड़ी से मिलने वाले ईंधन, इन सभी की उपलब्धता को बनाए रखना है और इन क्षेत्रीय जो क्षेत्रीय संसाधन है उसका वैज्ञानिक प्रबंधन भी करना है। यही उद्देश्य है इसका। एक कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र जलवायु मुख्यतः मिट्टी के प्रकार, फसल की उपज, वर्षा, तापमान और पानी की उपलब्धता, वनस्पति के प्रकार को प्रभावित करने वाले कारकों के संदर्भ में समझा जाता है। तो कृषि जलवायु क्षेत्र होता क्या है, किस तरीके से हम इसको समझ सकते हैं? तो मिट्टी का जो प्रकार होता है, फसल की उपज होती है या फिर वर्षा है या तापमान है या पानी की उपलब्धता है या फिर वनस्पति के जो प्रकार हैं, इसको अगर प्रभावित करने वाले जो कारक हैं उसके संदर्भ में हम लोग कृषि जलवायु क्षेत्र को समझ सकते हैं। योजना आयोग के द्वारा निर्धारित कृषि जलवायु क्षेत्र में संसाधन उपलब्धता के आधार पर भारत में कुल पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। संसाधन की उपलब्धता उसके आधार पे वर्गीकरण किया गया है योजना आयोग के द्वारा। और इस वर्गीकरण के आधार पे कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं भारत में? तो ये है पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र।
चौदह क्षेत्र मुख्यतः मुख्य भूमि से संबंधित है। भारत की जो मुख्य भूमि है उससे संबंधित है कितने जलवायु क्षेत्र? वो है चौदह। और शेष एक जो है वो बंगाल की खाड़ी और अरब सागर के द्वीप में है। भारत देश के कृषि जलवायु क्षेत्र, माफ कीजिएगा झारखंड, यहाँ झारखंड की बात हो रही है। झारखंड देश के कृषि जलवायु क्षेत्र सात जो पूर्वी पठार और पहाड़ी क्षेत्र का एक हिस्सा है। कृषि जलवायु क्षेत्र सात का हिस्सा है झारखंड। अगर किस आधार पर अगर वर्गीकरण किया गया है तो संसाधन उपलब्धता के आधार पर जो वर्गीकरण किया गया है, जिसके आधार पे देश में पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, तो उसमें सातवां जो कृषि जलवायु क्षेत्र है भारत का, उसके अंतर्गत झारखंड आता है। और जलवायु, कृषि जलवायु क्षेत्र सात के अंतर्गत क्या है? पूर्वी पठार और पहाड़ी क्षेत्र का एक हिस्सा, जो पूर्व का पठार है, भारत का जो पूर्वी पठार है वो, और पहाड़ी क्षेत्र का हिस्सा है, इसी के अंतर्गत झारखंड आता है। पुनः राज्य को तीन कृषि जलवायु क्षेत्र में विभाजित किया गया है। एक विभाजन तो ये हुआ जिसके अंतर्गत भारत के कृषि जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत झारखंड आता है, और झारखंड के कृषि जलवायु क्षेत्र को तीन भागों में विभाजित किया गया है। कैसे, तो वो देखेंगे, जिसके आधार पर कृषि और वानिकी का समन्वित उपयोग किया जा सकता है। ये कृषि जलवायु क्षेत्र कौन-कौन से हैं, तो ये निम्न है। पहला है मध्य एवं उत्तर पूर्वी पठार। देखिए कहाँ पर है, जो ग्रीन कलर से मैंने यहाँ बनाया है वो क्या है, मध्य, ये ग्रीन वाला क्षेत्र मध्य एवं उत्तर, उत्तर पूर्वी पठार, उत्तर ये नॉर्थ है और ये ईस्ट साइड है, तो उत्तर पूर्वी पठार, मध्य और उत्तर पूर्वी पठार, ये एक हुआ पहला क्षेत्र, एक के अंतर्गत आता है ये। दूसरा है पश्चिम पठार दो के अंतर्गत, जो पीले रंग से मैंने बनाया है ये पश्चिम का पठार है, ये पश्चिमी पठार, ये क्षेत्र दो के अंतर्गत आता है, कृषि जलवायु क्षेत्र दो के अंतर्गत। नेक्स्ट है दक्षिण पूर्वी पठार तीन, ये क्षेत्र तीन के अंतर्गत आता है, ये दक्षिण और पूर्वी, दक्षिण पूर्वी ये हो गया साउथ का दक्षिण पूर्वी क्षेत्र, आपने देखा मैप के माध्यम से, तो दक्षिण पूर्वी कृषि जलवायु क्षेत्र, ये दक्षिण पूर्वी पठार और ये क्षेत्र तीन के अंतर्गत आता है। अब इन तीनों की विशेषता हम लोग जानेंगे, ये क्या क्या विशेषता है इनकी। तो कृषि जलवायु क्षेत्र की मुख्य विशेषता निम्नलिखित है। झारखंड के जो कृषि जलवायु क्षेत्र हैं उसमें जो मध्य उत्तर पूर्वी पठार है, पश्चिमी पठार है या दक्षिण पूर्वी पठार है, जिसको कि क्षेत्र एक, क्षेत्र दो और क्षेत्र तीन के अंतर्गत रखा गया है। तो इसकी क्या विशेषता है ये देखें हम लोग। मध्य उत्तर पूर्वी पठार, इसमें क्या है? तो इसमें नम और उप उमस उष्णकटिबंधीय मानसून प्रकार की यहाँ की जलवायु है। अब थोड़ा और विशेषता को हम लोग जानेंगे। इस यह क्षेत्र राज्य के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग चौवालीस प्रतिशत है। मैप भी एक बार मैं आपको दिखा दूं, देखिए यहाँ की बात हो रही है तो ये पूरा जो झारखंड है इसका चौवालीस प्रतिशत भाग को ये कवर करता है। कौन? तो मध्य उत्तर पूर्वी पठार कितने भाग को कवर करता है? तो चौवालीस प्रतिशत भाग को ये कवर करता है। यह झारखंड का सर्वाधिक शहरीकरण और घनी आबादी वाला हिस्सा है। सबसे ज़्यादा शहरीकरण और घनी आबादी वाला हिस्सा कौन सा है? तो यही है, मध्य उत्तर पूर्वी पठार। यहाँ की कुल आबादी का शहरी प्रतिशत जो है वो बाईस प्रतिशत है। मध्य उत्तरी पठार का जो कुल आबादी है उसका शहरी प्रतिशत बाईस प्रतिशत है। जनसंख्या घनत्व यहाँ पर कितना है? तो चार सौ तैंतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। मध्य एवं उत्तर पूर्वी पठार में नम और उप उष्णकटिबंधीय मानसून जो है वो सक्रिय रहता है। इस क्षेत्र के प्रमुख विशेषता निम्न है। कौन कौन सी विशेषता है तो ये देखते हैं। मिट्टी की कम जल धारण क्षमता विशेष रूप से उच्च भूमि में। तो देखिए मिट्टी का जो प्रकार है वो भी इसमें आ जाता है। तो यहाँ की जो मिट्टी है वो उसकी जल धारण क्षमता वो कम होती है, यानी कि वो मिट्टी नमी को बनाए नहीं रख पाती है सही से, तो फसलों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी नहीं है। और जहाँ जो खास करके जो उच्च भूमि है वहाँ पर मानसून का देर से आगमन और जल्दी लौटना, मानसून लेट से आती है इस क्षेत्र में और जल्दी वापस भी हो जाती है, यानी कि ज़्यादा वर्षा नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा वर्षा नहीं होती है, तो मतलब ज़्यादा समय तक वर्षा नहीं होती कहने का अर्थ है। फरवरी तक तालाबों और कुओं का सूख जाना, जब फरवरी का महीना आता है तो उस समय तक जो यहाँ के तालाब हैं और कुएँ हैं वो सूख जाते हैं, जिससे कि रबी फसलों के उत्पादन में कमी आती है। क्यों कमी आती है रबी फसल फसल के उत्पादन में? क्योंकि रबी फसल में सिंचाई की आवश्यकता होती है और झारखंड में सिंचाई का जो प्रमुख साधन है वो क्या है? तो तालाब है, कुएं हैं। तो सर्व सर्वाधिक प्रमुख जो साधन है वो कौन सा है? तो वो है कुआं। कुआं से सबसे ज़्यादा सिंचाई की जाती है। तो जब कुएं सूख जाएंगे, फिर तालाब से भी सिंचाई होती है, तालाब सूख जाएंगे तो सिंचाई सही तरीके से हो नहीं पाएगी, तो रबी का जो फसल होता है उसको ये प्रभावित करते हैं। यह क्षेत्र हजारीबाग, गिरिडीह, संथाल परगना, धनबाद, रांची के उत्तर पूर्वी भाग तक विस्तृत है। कहाँ कहाँ पर तो देख लेते हैं हम लोग। हजारीबाग, गिरिडीह, संथाल परगना, धनबाद, रांची का उत्तर पूर्वी भाग, रांची का उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्वी भाग, गिरिडीह, संथाल परगना, संथाल परगना ये आ गया, फिर धनबाद और हजारीबाग, ये सभी जगह जो है वो इसके अंतर्गत आ जाते हैं।
यहाँ की महत्वपूर्ण फ़सल कौन सी है तो वो देखते हैं। चावल है, गेहूँ है, मक्का है, रागी है, आलू, अरहर, रेपसीड, सरसों, चना और दलहन यहाँ इस क्षेत्र की प्रमुख फ़सलें हैं। वर्षा कितनी मात्रा में होती है? क्योंकि आप कृषि जलवायु क्षेत्र पढ़ रहे हैं, कृषि को ये सारी चीज़ें प्रभावित करती हैं। तो वर्षा के बारे में भी जानना है कि यहाँ पर वर्षा किस तरीके से होती है, कितनी मात्रा में होती है। और इन सारे चीज़ों को देख के फिर यहाँ पर कृषि का वैज्ञानिक प्रबंधन करना होता है। वर्षा कितनी होती है देखिए, क्षेत्र एक में औसत वार्षिक वर्षा 1270 मिलीमीटर होती है और इस क्षेत्र के 1270 मिलीमीटर, जो क्षेत्र एक जो बनाया गया है उसमें 1270 मिलीमीटर वर्षा होती है। इस क्षेत्र के तेरह जिलों में पाकुड़ में सबसे अधिक 1730 मिलीलीटर वर्षा होती है, रांची में 1390 मिलीमीटर और गोड्डा, धनबाद, गिरिडीह, कोडरमा, बोकारो, हजारीबाग, चतरा में 1300 मिलीमीटर से कम बारिश होती है। और आने वाले दिनों में अत्यधिक बारिश या सूखे की भी संभावना रहती है। कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत ज़्यादा बारिश हो गई और कभी ऐसा भी होता है कि सूखा पड़ जाता है। तो आपने जाना जो मध्य उत्तर पूर्वी जो पठार है उसके बारे में, मध्य उत्तर पूर्वी पठार की विशेषताओं के बारे में इसका मैं विवरण प्रस्तुत कर रही हूँ। और फिर अब आप जानेंगे पश्चिमी पठार के बारे में, कैसा मानसून है यहाँ, यहाँ का जलवायु कैसा है। तो उप उष्ण कटिबंधीय उप आर्द्र, इस प्रकार की यहाँ जलवायु पाई जाती है। इस क्षेत्र के अंतर्गत कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग उनचालीस प्रतिशत हिस्सा है, थर्टी नाइन परसेंट का हिस्सा है। देखें ये जो हिस्सा है पश्चिमी का पठार, ये वाला जो भाग है इसकी बात हो रही है और पूरे झारखंड का ये लगभग थर्टी नाइन परसेंट का ये हिस्सा है। यह झारखंड का कम शहरीकरण और कम आबादी वाला हिस्सा है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा शहरीकरण नहीं है और आबादी भी यहाँ की कम है। इस क्षेत्र की आबादी ये इस क्षेत्र की कुल आबादी में शहरी आबादी का प्रतिशत कम, करीब सत्रह और जनसंख्या घनत्व सत्रह प्रतिशत है। जैसे कि कुल क्षेत्र की कुल आबादी में शहरी आबादी का प्रतिशत सत्रह है। जैसे कि क्षेत्र एक में आपने देखा था कि वो कुल आबादी का बाईस प्रतिशत हिस्सा जो वो शहरों में रहती हैं, वहीं पर पश्चिमी पठार में कुल आबादी का सत्रह प्रतिशत हिस्सा जो है वो यहाँ रहती है क्षेत्र दो में। जनसंख्या घनत्व दो सौ छियालीस है, वहीं पर क्षेत्र एक में जनसंख्या घनत्व कितना था तो चार सौ कुछ था। देखिए यहाँ पर मैंने लिखा है चार सौ तैंतीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, तो यहाँ जनसंख्या घनत्व ज़्यादा है। पश्चिमी पठार में जनसंख्या घनत्व कम है, दो सौ जो दो सौ छियालीस व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। पश्चिम पठार में उपनगरीय उप उष्णकटिबंधीय मानसून सक्रिय रहती है। अब इस क्षेत्र की कुछ प्रमुख विशेषताओं को जानेंगे। मानसून का देर से आगमन और शीघ्र वापसी, देर से आता है और जल्दी हो जाता है मानसून। वर्षा की अनियमितता और असमान वितरण, बहुत अच्छे से वर्षा मतलब अनियमित होती है, कभी बहुत ज़्यादा हो गया, कभी कम हो गया, या फिर कभी हुआ नहीं कभी हो गया, ऐसे।
मानसून के दौरान पानी का सुरक्षित बहाव तथा रबी फ़सलों में वृद्धि के लिए पानी की पर्याप्त भंडारण का अभाव। यहाँ भी वही प्रॉब्लम है, पानी का सुरक्षित बहाव का प्रॉब्लम है और रबी फ़सल में मतलब वो उसको सेव नहीं कर पाते हैं बारिश के पानी को, उसका बहाव हो जाते हैं। और रबी फ़सल की वृद्धि के लिए पानी का पर्याप्त भंडारण का अभाव है, अच्छे तरीके से उसको पानी को भंडार करके नहीं रखा जा सकता, जिससे कि सिंचाई करने में मुश्किल होती है। मिट्टी की कम पानी धारण क्षमता, झारखंड की अधिकतर मिट्टियाँ ऐसी ही मिलेंगी जिसमें नमी सोखने की क्षमता कम होती है, क्योंकि लगभग नब्बे प्रतिशत भाग पर लाल मिट्टी का फैलाव है। और लाल मिट्टी की खूबी है कि उसमें नमी धारण करने की क्षमता कम होती है, जिस कारण से फ़सलों भी, फ़सलें भी प्रभावित होती हैं और अच्छा से उत्पादन नहीं हो पाता है। मिट्टी और जल संरक्षण विधियों का अभाव, मिट्टी का और जल जल को संरक्षण करने का जो विधि है, जैसा मैंने बताया था कि जल को संरक्षित करना बहुत ज़रूरी है, बारिश के पानी को हो या घर के यूज़ किए हुए वाटर्स के हो, वो उसको भी आप सिंचित करके उसको भी उससे भी सिंचाई की जा सकती है। मैंने बताया था जब मैंने अपने गार्डन के को दिखाया था सोसाइटी के, तो मैंने आपको दिखाया था कि किस तरीके से यहाँ पर वाटर ट्रीटमेंट प्लांट चलता है, सीवेज के जो वाटर हैं किस तरीके से उसको क्लीन करके, उसको साफ़ करके, उसको फ़िल्टर करके फिर से उसको रीयूज़ किया जाता है। इन सारी चीज़ों का भी अभाव है इन जगहों पर। मिट्टी और जल संरक्षण, मिट्टी को भी संरक्षित करना है, क्योंकि पठारी क्षेत्र है तो बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो मिट्टी का अपक्षरण का समस्या यहाँ पर है, तो मिट्टी के अपक्षरण से मिट्टी की उपजाऊ क्षमता भी ख़त्म होती है और फसल का पे उस पर इन सारी चीज़ों का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। यह क्षेत्र कहाँ पर है तो देखिए पलामू, गुमला, लोहरदगा, चतरा और हजारीबाग के उप विभाजन का ये उप विभाजन तक ये विस्तृत है। महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण फ़सलें कौन कौन सी हैं? तो चावल, मक्का, जौ, मसूर, सिसमू, मूंगफली, आलू, अरहर और चना, ये सारे जो है मुख्य फ़सल हैं। वर्षा यहाँ पर कितनी होती है क्षेत्र दो में? तो लातेहार, गुमला और सिमडेगा जैसे जिलों में सामान्य मानसून वर्षा में, वर्षों में काफ़ी अच्छी बारिश होती है। कहाँ कहाँ पर अच्छी बारिश होती है? तो लातेहार में, गुमला में, सिमडेगा, इन सारे जिलों में सामान्य मानसून के समय में वर्षों में, सामान्य मानसून वर्षों में काफ़ी अच्छी बारिश होती है। हालाँकि मानसून के वर्षों में यह क्षेत्र बारिश छाया क्षेत्र बन जाता है और लंबी अवधि, माफ़ कीजिएगा एक बार और मैं इसको रीड कर देती हूँ। क्षेत्र दो में लातेहार, गुमला और सिमडेगा जैसे जिलों में सामान्य मानसून होते हैं, वर्षों में काफ़ी अच्छा वर्षा होती है। हालाँकि मानसून के वर्षों में यह क्षेत्र बारिश छाया क्षेत्र बन जाता है और लंबी अवधि 20 दिनों से अधिक रहती है। उस समय तक ये सूखा रहता है। फ़सल प्रणालियों पर खास करके पलामू ज़िले में इसका बहुत प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। अब हम लोग जानेंगे दक्षिण पूर्वी पठार के बारे में। इस, ये किस जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो ये जलवायु क्षेत्र ये तीन है और इसमें जलवायु किस तरीके से होता है? तो उप उष्णकटिबंधीय मानसून के लिए आर्द्र। यह क्षेत्र कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग सत्रह प्रतिशत है, बहुत कम है, सत्रह प्रतिशत ही है। ये कौन सा जगह है? तो ये देख लें मैप के माध्यम से, देखिए ये क्षेत्र है झारखंड के कुल का वो सत्रह ही प्रतिशत है। यह झारखंड का सबसे शहरीकृत हिस्सा है, बहुत ज़्यादा शहरीकरण है यहाँ पर, लेकिन जनसंख्या का घनत्व मध्य और उत्तर पूर्वी पठार की तुलना में यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व बहुत कम है। कुल जनसंख्या का शहरी आबादी लगभग पैंतीस प्रतिशत है। जैसे कि आपने क्षेत्र वन में देखा था बाईस प्रतिशत शहरी आबादी, क्षेत्र दो में आपने देखा था सत्रह प्रतिशत शहरी आबादी, वहीं यहाँ पर पैंतीस प्रतिशत कुल आबादी का पैंतीस प्रतिशत शहरों में निवास करती है। और जनसंख्या का घनत्व कितना है? तो दो सौ निन्यानवे प्रति वर्ग किलोमीटर है। दक्षिण पूर्वी पठार में नम उष्णकटिबंधीय मानसून सक्रिय रहता है। कुछ विशेषताएँ हैं इस क्षेत्र की। वर्षा की असमान वितरण, वो पूरे झारखंड में आपने देखा। न्यूनतम जल ग्रहण क्षमता मिट्टी का, ये भी आप न्यूनतम जल ग्रहण क्षमता, अपर्दित मृदा, ये पूरी झारखंड में ये है। मिट्टी की न्यूनतम उर्वरता, मतलब मिट्टी का उर्वरता कम है, ये पूरे झारखंड की मिट्टी की स्थिति यही है। फिर यह क्षेत्र पूरे सिंहभूम प्रमंडल तक विस्तृत है। सिंहभूम का जो पूरा प्रमंडल है उसमें विस्तृत है कोल्हान। महत्वपूर्ण फसलें कौन सी हैं? तो चावल, गेहूँ, मड़ुआ, अरहर, अलसी, ये यहाँ की प्रमुख फसल है। वर्षा किस तरीके से होती है? तो राज्य के जो दक्षिण पूर्वी भाग है, जो क्षेत्र तीन के अंतर्गत आता है, वहाँ पर केवल तीन जिलों में ही वर्षा अच्छी मात्रा में प्राप्त होती है। शेष जिलों में इसका वितरण समान रूप से होता है, सामान्य रूप से होता है। अब हम लोग निष्कर्ष को देखते हैं। निष्कर्ष, नई अनुवांशिक तकनीकों को विकसित करने तथा अत्यधिक प्रभावी कृषि पद्धतियों को विकसित करने के लिए बहुत सारी कृषि जलवायु जानकारी आवश्यक है। यह न केवल वर्षा और वायुमंडलीय तापमान आर्द्रता को, बल्कि विकिरण, वाष्पन और मृदा आर्द्रता को भी से भी ये संबंधित संबंध रखती है। तो आज की क्लास में आपने जाना झारखंड के कृषि जलवायु क्षेत्र के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास था और ये मेरा लास्ट क्लास था झारखंड के एग्रीकल्चर का। और कल से मैं झारखंड के इत, माफ़ कीजिएगा इतिहास विषय को शुरू कर रही हूँ और इतिहास में भी प्राचीन भारत के इतिहास को मैं स्टार्ट करूँगी। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।